नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 54 या 55 है, इनको एग्जैक्ट पता नहीं है, पर मेरे हिसाब से 54 ही होनी चाहिए। अब ये बिजी व्यक्ति होने के कारण समय पर फोटोग्राफ इनके आ नहीं रहे थे, जो आ रहे थे तो जैसे चाहिए थे वैसे आ नहीं रहे थे। अब इस बीच में इनके साथ कम्युनिकेशन हुआ तो एक सर्टन मैंने एक साइन दिखी मुझे, एक आभास हुआ फिश साइन का। तो मैंने एक दो सवाल पूछे टर्नओवर के बारे में, तो वो लेवल का टर्नओवर नहीं मिला, तो मैंने बोला नहीं होगी। फिर फिर इनसे जानकारी मिली कि मेरा सरकारी कॉन्ट्रैक्ट का काम है, यानी जो प्रोडक्ट बनाता वो ज़्यादातर 75% सरकार में ही जाता है। तो मैं बोला 100%, और एक बेसिक टर्नओवर भी इन्होंने बताया था कि ये लेवल का टर्नओवर है मेरे एनुअली, और उसका जो 75% इनका गवर्नमेंट सप्लाई जाता है। तो मैं बोला 100% आपके हाथ में फिश साइन होगी, और एक नहीं दो दो है, है छोटी पर दो है, और इनका दो साल से ही गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट चालू हुआ है। तो हो ना हो ये वर्तमान में आई हो, इसके लिए अभी तक इनको उसका वो लेवल का जो बेनिफिट होता है वैसा ना हुआ हो, पर दो साल में इनके जीवन में प्रगति अच्छी खासी हुई होगी। इतनी डिटेल में तो बात नहीं हुई, पर दो साल में इनकी रफ्तार तेज हो गई होगी, क्योंकि ये साइन खूब सारा पैसा देती है। अब ढूंढने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है, देखिए एक फोटोग्राफ यहाँ पर है, एक यहाँ पर शो हो रही है, ये यहाँ पर एक साइन यहाँ पर है, और एक और कलर किया हुआ पाम है जो यहाँ पर शो हो रही है, जो इंक लगाया हुआ पाम है उस पर मैं दिखाऊंगा। दो दो फिश साइन इनके हाथ में है। एक तो यहाँ पर मैंने शो कर दी, और बिना, अगर आप छोटे मोटे कॉन्ट्रैक्टर हो ठीक है, अगर आपके हाथ में एक ट्रायंगल है, जुपिटर पर जाती लाइन है, तो हो सकता है आप गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर बनो, पर बहुत स्मॉल स्केल के बनते हो। पर जब आपका करोड़ों में माल अगर गवर्नमेंट खरीदती है, तो अभी तक मेरा एक्सपीरियंस है कि उन व्यक्तियों के हाथ में छोटी फिश साइन मैंने ऑलवेज देखी है, चाहे बड़ा अफसर हो हाई लेवल का, या चाहे कोई भी गवर्नमेंट से रिलेटेड काम करने वालों के हाथ में अगर छोटे स्तर का काम है, छोटा यानी बहुत छोटा स्तर नहीं, करोड़ों में अगर कामकाज है, तो उसके हाथ में सन माउंट पर एक का तो छोटी फिश साइन मिलती है, मिलती है, मिलती है।
हाँ, मैंने ऐसे ऐसे भी देखे जो दो दो हज़ार करोड़, तीन तीन हज़ार करोड़ के गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट लेते, दस दस हज़ार करोड़ के, उनकी काफ़ी बड़ी फिश साइन होती है सन माउंट पे। उसके बगैर मेरा एक्सपीरियंस जो है, मैं ये नहीं कहता कि मेरा ज्ञान संपूर्ण है, पर मेरा जो एक्सपीरियंस है वो ये शो करता है कि उनके परिवार में किसी न किसी व्यक्ति के हाथ में ये साइन होती ही है। और मैं ज़्यादातर कोशिश करता हूँ अगर कोई रिच पर्सन मिला तो उसके सारे परिवार के सन माउंट पर तो नज़र घुमाता ही हूँ, क्योंकि ये एक ही साइन है, इससे भी एक बड़ी साइन है, पर ये एक ही साइन है जो लेवल में, ह्यूज लेवल में पैसा देती है। अब उसके बहुत सारे प्रकार हैं, कहाँ पर क्या हो तो किस तरह से बेनिफिट होती है, कौन से कैसे हो, वो एक अलग रिसर्च का सब्जेक्ट है। पर अगर फिश साइन है तो व्यक्ति के जीवन में समृद्धि है, है, है और है। तो एक तो चीज़ ये है। अब इनके ओवरऑल इंक का जब पाम लेंगे तब मैं दूसरी फिश साइन भी इनको दिखाऊंगा। अब इस पाम का ओवरऑल एनालिसिस करते हैं और वर्तमान समय में इनको कुछ पैंसठ लाख या 85 लाख का नुकसान गया है, तो वो रेखा भी इनके हाथ में शो हो रही है। किस कारण से गया उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर एक सीधी रेखा बन रही है धनुष आकार, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। ये पूरा रेक्टेंगल के साथ साथ अगर स्क्वेरिश गिने तो ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी स्क्वेरिश पाम है तो व्यक्ति मेहनती होता है, पर कहीं ना कहीं थोड़ी सी लंबाई लग रही है। तो सेल्स फील्ड में भी ऐसे लोग मास्टर होते हैं, यानी बैठे बैठे बोलकर कार्य करने वाले भी होते, पर मेहनती तो होते ही है। और इनको कम नफ़े में कभी अच्छा नहीं लगता, कम नफ़े में काम करना बेचैनी होती है। और दो दिन अगर बिजनेस ना हो, जिनके चौड़े हाथ होते हैं उनको ऐसा लगता है कि जीवन ही पूरा हो गया। मेरे एक दो दोस्त हैं, इनके बहुत सारे चौड़े पाम हैं। दो दिन अगर मुंबई में बरसात कंटिन्यू आ जाए, उनकी रिटेल शॉप है, कस्टमर नहीं आया तो उनको लगता है कि जीवन तो पूरा हो गया, अब तो मेरे पास कुछ बचा ही नहीं है, यानी ऐसी फीलिंग आती है चौड़े पाम वालों को। तो ऐसे ऐसे चीज़ें भी नोट की जाती है पामिस्ट्री में। है छोटी सी चीज़। यहाँ पर देखे तो अंगूठा मुड़ रहा है तो मित्रतापूर्ण व्यवहार रहता है व्यक्ति का। फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है तो कार्य के प्रति जीत होती है। सेकंड फैलेंज अच्छा है, लॉजिक के साथ बात करने में काफ़ी एक्सपर्ट होंगे। और जब घुमाव होता है तो ऐसे लोगों की मित्रता भी चुटकी बजा के होती है और अच्छा खासा जीवन में समय मित्रों के साथ जाता है।
अब लॉजिक के साथ बात करने में भी एक्सपर्ट होंगे, पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर भी होगा, चाहिए उतना मांसल नहीं है। फैलेंस सारे सपाट है तो बिजनेस माइंड शो होता है व्यक्ति का। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति धार्मिक होता है। और ये दो उंगलियां अगर जब भी फोटोग्राफ लेते समय अगर चिपक के रहती है तो देखा है कि अपनी संपत्ति का प्रदर्शन करना ऐसे लोगों को पसंद नहीं आता। सूर्य की उंगली से थोड़ी सी लगभग सेम ही है, ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंचे तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और यहाँ पर ट्रायंगल भी दिख रहा है। किसी भी गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर के हाथ में यहाँ पर ट्रायंगल दिखेगा, दिखेगा, दिखेगा। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते। बुध पर्वत अपने आप में उभार है। इस तरह का बुध पर्वत हो तो व्यक्ति स्पष्ट वक्ता होता है, जो भी मन में रहा सामने वाले पे जानकारी दे देता है, कोई भी चीज़ छुपाता नहीं। सुंदरता आती है, वाणी इनकी मीठी होती है, ये सारे गुण प्राप्त होते हैं। और इस हाथ में भी काफ़ी बड़ी बड़ी लाइन है। इस तरह की लाइनें व्यक्ति को समृद्धि देती है और अच्छे हीलर भी होते हैं और बिजनेस माइंडेड भी होते हैं। सन माउंट का हमने काफ़ी कुछ डिस्कस कर लिया, पर स्ट्रॉन्ग सन लाइन नहीं होने के कारण बेसिक सफलता व्यक्ति को आसानी से प्राप्त होती है। एक शुक्र वलय भी बना हुआ हाथ में, ऐसे लोग जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है और जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ती है, जहाँ आम इंसान अगर ये बचपन से हो तो परिवार संपन्न बनता है जन्म लेने के बाद, और खुद जब कमाने लगते हैं तो आम इंसान जहाँ हजार कमाता है वहाँ ये लोग लाखों कमाते हैं। एक शनि पर्वत पर देखे तो ये लाइन थोड़ी सी झुकाव ले रही है, तो हो ना हो इनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी काम होगा भविष्य में। फिलहाल है कि नहीं मुझे जानकारी नहीं है, पर सन माउंट की ओर ये लाइन देख रही है, तो हो ना हो ये जो प्रोडक्ट बनाएंगे ये एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। ये विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जा रहा है। सेकंड चीज देखे तो जुपिटर की ओर जाती हुई रेखा है। ये चार तरह का लाभ दिखाती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, थर्ड ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और व्यक्ति जो भी कार्य करता है बड़े स्तर का करता है। एक अगर ये ट्रायंगल क्लियर होगा तो लगभग इनके उम्र सत्तावन के आसपास से कंस्ट्रक्शन का काम भी इनके जीवन में, या तो कोई गोडाउन निर्माण, फैक्ट्री निर्माण, या कोई ना कोई कंस्ट्रक्शन व्यक्ति करता है। पर ये हंड्रेड परसेंट मैं नहीं कह सकता, अगर ट्रिंगल होगा तो। और कंटिन्यू फेट लाइनें बनी हुई है तो व्यक्ति बुढ़ापे तक अर्निंग करते रहता है। अब जुपिटर माउंट पर चले तो जुपिटर माउंट पर मुझे एक क्लियर कट स्टार ट्रायंगल दिख रहा है, एक ट्रायंगल यहाँ दिख रहा है। और कहीं ना कहीं जब क्रॉस होता है और इनका जुपिटर माउंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक सुख जीवन में अच्छा मिलता है। और इस पाम में मुझे क्रॉस तो हाँ ये क्रॉस है। अगर सर में जोर से लगाओ एक बार बचपन में, जो अभी तक याद होता है, और थोड़ा थोड़ा सर दर्द हो तो ऐसे लोगों को पत्नी बहुत समझदार मिलती है, अंडरस्टैंडिंग वाली। और एक लाइन, दो लाइन, तो बीच बीच में इनके मल्टीपल इनकम के स्रोत भी क्रिएट होंगे। और हाथ का कलर देखिए कितना बेस्ट है। इस तरह का कलर बहुत ज़्यादा व्यक्ति को पैसा भी कमवाता है और खर्चा भी इनका ज़्यादा रहता है, यानी अपने लिए खर्च करते ये लोग। अंदरूनी मंगल भी एक व्यवस्थित है तो व्यक्ति में शारीरिक ऊर्जा अच्छी खासी होती है। बाहरी मंगल उससे भी अच्छा है। इस तरह का बाहरी मंगल वाला व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिम्मती होता है, संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करता है और जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है। मैंने कई वीडियो में कहा है, अगर चंद्र पर्वत आपका अच्छा है तो विदेश से संबंध आता है, आता है और आता है। और इनकी फेट लाइन भी थोड़ी सी झुकाव ले रही है सन माउंट की ओर, इनका विदेश से संबंध आएगा जरूर। और ऐसे भी फिश साइन जिसके हाथ में आ गई उसके हाथ में पैसा भरपूर आता है और वो घूमने भी चला जाता है। बहुत सारी चीज़ें होती है उसकी लाइफ में, क्योंकि पैसे की काफ़ी अच्छी मात्रा में इनकम होती है। तो ये चंद्र अच्छा है, इनको पानी अच्छा लगता होगा, दूध से बनी वस्तुएं भाती होगी। <coughs> अच्छे जब ये लोग पैसा कमाते हैं तो घर के फर्नीचर और ऑफिस के फर्नीचर भी देखने लायक होते हैं। रिफाइंड सोच होती है, नए नए काम करने का शौक होता है। तो ये सारा चंद्र पर्वत से मिल रहा है और एक लाइन निकल कर इस तरह से जा रही है। बहुत बड़ी तो नहीं है, पर ये थोड़ा सा एडिक्शन लाइन कह सकते हैं इसको। एक दो घंटा काम करने के बाद व्यक्ति को खालीपन लगता है, उस खालीपन को भरने के लिए कोई चाय का सहारा लेता है, कोई कॉफ़ी का, कोई सिगरेट का, कोई धर्म का, कोई कामुकता का, कोई ना कोई सहारा ढूंढता है, दवाई का, उस खालीपन को भरने के लिए। ये फीलिंग इनको रहती होगी। और ये अगर ट्रायंगल यहाँ पर कंप्लीट होता होगा तो विदेश से धन प्राप्ति के योग भी इनके जीवन में बनेंगे। वो उसके तो संकेत पूरे हैं। और मनी ट्रायंगल काफ़ी उत्तम है, दो तीन लाइनों के द्वारा बन रहा है पर काफ़ी उत्तम बन रहा है। और इतनी अच्छी बुध रेखा हो तो व्यक्ति हंड्रेड परसेंट बड़े स्तर का काम करता ही है। और इस तरह का मनी ट्रायंगल व्यक्ति को इनकम के सोर्स अच्छे क्रिएट करवाता है। अब इनकी जीवन रेखा को देखें तो पूरी घुमाव ले रही है। ये जब घुमाव लेती है तो व्यक्ति पारिवारिक सोच वाला होता है, कहीं बाहर भी गया तो पाँच बार दस बार घर पे फ़ोन करेगा, इस तरह की मानसिकता होती है। यहाँ पर एक लगभग इकतीस के आसपास एक राहु रेखा ने काटा है, एक तैंतीस के आसपास राहु रेखा ने काटा है। ये इकतीस वाली इतनी स्पष्टता से नहीं दिख रही है, तो हो सकता है ये तैंतीस वाली हो या ये इकतीस और ये तैंतीस हो। उसके बाद उम्र थर्टी नाइन के आसपास एक राहु रेखा इनको काट रही है। उसके बाद फोर्टी फोर के आसपास, उसके बाद फिफ्टी थ्री, फिफ्टी फोर के आसपास राहु रेखा काट रही है। मैं वापस से रिपीट करता हूँ, ये इकतीस तैंतीस के आसपास, उसके बाद थर्टी नाइन के आसपास, उसके बाद फोर्टी फोर के आसपास, और एक छोटी सी राहु रेखा यहाँ पर काट रही है इस जगह पर। ये लगभग फिफ्टी थ्री, फिफ्टी फोर के आसपास इनके जीवन में ये कट है। उसके बाद फिफ्टी एट के आसपास है एक राहु रेखा, उसके बाद एक सिक्सटी वन, सिक्सटी टू के आसपास है और एक सिक्सटी सेवन के आसपास है और एक सेवेंटी वन के आसपास है। इतनी राहु रेखा इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। अब ये जो वर्तमान में ये जो राहु रेखा काट रही है, ये कोई सिक्सटी फाइव या एटी फाइव लैक्स का नुकसान नहीं देती, क्योंकि इनका मनी ट्रायंगल भी मजबूत है और ऐसी कोई बहुत बड़ी स्ट्रॉन्ग राहु रेखा नहीं है। तो इनको जो नुकसान गया उसका दूसरी जगह पर दिख रहा है। और जीवन रेखा काफ़ी उत्तम है इस फोटोग्राफ के हिसाब से। हाँ, यहाँ तक हो सकता है मोटापा इनके जीवन में ज़्यादा रहा हो। ये लगभग पच्चीस से लेकर पचास तक या पैंतालीस तक इनके जीवन में मोटापा रहा होगा। उसके बाद ये लाइन काफ़ी सुंदर होकर आगे बढ़ रही है।
अब यहाँ पर देखें तो नीचे से ही लाइन शुरुआत हो रही है, तो ऐसे लोग खाते पीते घर में जन्म लेते, क्योंकि शुक्र वलय है तो नेचुरल है, जन्म लेने के बाद व्यक्ति के जीवन में संपत्ति आती है। एक कट उम्र लगभग ये होगी सत्ताईस के आसपास, एक कट अट्ठाईस के आसपास दिख रहा है। उसके बाद भी छोटे छोटे कट इनको चल ही रहे। तो ये छत्तीस तक का पीरियड इसी तरह थोड़ा संघर्ष वाला भी रहा होगा, सफलता संग कोई नुकसान इस तरह से चला होगा। उसके बाद ये पूरी छत्तीस से लेकर फोर्टी टू फोर्टी थ्री तक ये लाइन सूजन भरी है और ये कंफर्म भी कर चुका हूँ, इनका संघर्ष वाला पीरियड था। अब एक लाइन यहाँ आकर काट रही है, ये अगर हृदय रेखा से निकलती है तो इन्वेस्टमेंट शो होती है, नहीं तो व्यक्ति को आर्थिक नुकसान देती है। और ये पीरियड होगा 45 के आसपास का, 44 45 के आसपास का पीरियड होगा। एक लाइन यहाँ पर आकर कट कर रही है और ये इन्वेस्टमेंट शो हो रहा है इनके जीवन में 52 के आसपास कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट या 51 के आसपास, 52 के आसपास इन्वेस्टमेंट इनका हुआ होगा, प्लस माइनस वन ईयर बड़ा इन्वेस्टमेंट हुआ होगा। अब इसके बाद की जो स्थिति है उसके लिए हम इनके दूसरे फोटोग्राफ पर चलते हैं और यहाँ पर भी देखें तो एक दो लाइनें कट कर रही है जो कलर के अंदर भी दिख रही है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। ये यहाँ पर दूसरी फिश साइन, दो दो फिश साइन इनके हाथ में, एक मैंने यहाँ पर दिखाई जो उस फोटोग्राफ में दिख रही है, एक ये। अब इनको जो लॉस गया उसका कारण है ये लगभग 53 के आसपास ही इन्वेस्टमेंट है और ये भी कोई इन्वेस्टमेंट ही लग रहा है। और यहाँ से एक रेखा आई बहुत पतली सी और इसी पीरियड में 53 के आसपास के पीरियड में ये कट कर रही है, बहुत बारीक सी रेखा है जो यहाँ पर शो हो रही है। इस रेखा ने इनको 85 लैक्स के आसपास का ब्लॉकेज दिया और उसके बाद ये रेखा यहाँ पर लगभग स्टॉप होती दिख रही है और उसके बाद एक पतली सी रेखा आगे बढ़ रही है और यहाँ से एक बदलाव भी इनके जीवन में आ रहा है। तो इन्होंने कोई डेवलपमेंट अपने जीवन में किया है।
और ये रेखा यहाँ से सुंदर होकर आगे बढ़ रही है। पर इस रेखा पर ये लगभग इस पीरियड में दो रेखाओं ने काटा है और ये पीरियड होगा लगभग इनके जीवन का 58 59 में, जो इनको राहु रेखा भी उस पीरियड में शो हो रही है। यहाँ पर इनको कोई ना कोई आर्थिक नुकसान या थोड़ा सा रुकावट का मैं एहसास होगा इनको। और ये सीधी उसके बाद चलकर सुंदर सी अप टू एंड तक जा रही। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।